फाइटो जिनॉमिक में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपका DNA सलाईवा सैपल याने लार नमुना कैसे देना है आपका DNA सलाईवा किट एक बॉक्स में आता है जिसमें एक इंस्ट्रक्शन मैनुल कस्टमर कंसेंट फॉर्म एक नॉन टैरिबल शिपिंग बैग एक DNA लार संग्रा किट और एक फानल और एक बार कोट स्टिकर है निर्देशों के अनुसार आपका DNA लार नमुना देने से पहले सुनेशित करें कि 30 मिनिट तक उपवास हो और किसी भी प्रकार के भोजन, पानी, पेय, दुम्रपान, च्वेंगम तिथा अपने दादों को भी ब्रश ना करें लार नमुना देने के 15 मिनिट पहले आप साफ पानी से अपना मुँख कुला कर लें और ये सुनेशित कर लें कि वो पानी अप ना निगलें चरण एक, अपना कस्टमर कंसेंट फॉर्म खोलें और उपर की ओर बार कोट स्टिकर को चिपकाएं आपका नाम एवं अन्य विवरणों के साथ ठीक से फॉर्म को भरें और पीछे अपना हसाक्षर करें चरण दो, किट के प्लास्टिक बॉक्स को धीरे से खोलें और अंदर की ट्यूब की टोपी को सावधानी पूर्वक खोलें चरण तीन, अपने हाथ में सैंपल कलेक्शन ट्यूब को पकड़ें अंदर के लिक्विट को सुरक्षित रखते हुए उपर की ओर से आप फ़नल को लगाएं एवं सावधानी से बन करें चरण तीन, अपने हाथ में सैंपल कलेक्शन ट्यूब को पकड़ें और धीरे से अपने मुह के करीब ले जाएं अब आप ट्यूब में सलाइवा याने थूखना शुरू कर सकते हैं धीरे धीरे अपने गालों को मलें या अपने लार ग्रंती को उत्तेजित करने के लिए अपने जीब को मुह के अंदर घुमाएं आपको ट्यूब में चार मिली के निशान याने दो मिली रेजन और आपके दलार के दो मिली तक थूखना सुनिश्चित करें अब धीरे से ट्यूब से फनल को खोलें और इसे फैक दें अब ट्यूब के ऊपर धीरे से टोपी को कसकर बंद करें और इसे 10 सिकेंड के लिए अच्छी तरह से मिलाने के लिए ऐसे हिलाएं चरण चार अब नॉन टेरिबल बैक को लें और इसमें पीछे की तरफ आवशकता अनुसार सारे विवरणों को भरें अब आपका DNA सैंपल कलेक्शन देने के प्रक्रिया समाप्थ होती है अब आपका DNA सैंपल कलेक्शन फाइटो अटॉमी मुख्यालाई को भीजने के लिए तयार है दिख जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं www.phytotomy.com विडियो देखने के लिए धन्यवाद